कि विल्कम तो कॉक्टिस इंडिया एंड आयम यह होस्त दादा बार्टेंडर फ्रेंड्स आज का वीडियो में हम लोग जानेंगे फाइव वैलिट पॉइंट अबाउट वाइन वाइन के बढ़ में हम लोग का जो इन्फरमिशन है बहुत समित है बहुत कम है और कभी कबार ह है वाइन के साथ क्योंकि नॉलेज की चलते हम लोग प्रॉपर वाइन और नहीं कर पाए है तो इस वीडियो में मैं आपको बताने बाला हो कि क्या है वाइन और वाइन को कैसे प्या जाता है वाइन जब पीते है तो हम लोग देखते कि वाइन को ऐसे श्रिल किया जाता है साथ में लोग ये भी जानेंगे कि वाइन को टेस्ट कैसे करेंगे, हम लोग कैसे जानेंगे कि अपना पैलेट क्या है और कैसे उसी Listen क्या है, वाइन के साथ कौन सब फूड बेस्ट होता है, रेड वाइन लू या वाइट वाइट वाइन लू ऐसा बहुत सारा छोड़ा छोड़ा इंफोरमिशन जो फाइब पॉइंट्स की दौर पे मैं आपको पेश करूंगा तो यह वीडियो काफी इंट्रेस्टिंग वीडियो हो सकता है अगर आप सच में वाइट पसंद करते हैं हो तो चलिया आगे बढ़ा और देखते हैं वhos वेलीड फाइब फ़ैंट्स क्या-क्या है वाइन की आपर आगे बढुक स्फेश्च नमबर वाइन में अमने हम जालेएंगे क्या है वाइनले क्या है रेडट वाइन होता है उसके शोठी बेगा काफी सारा वाइन होता है त Actually wine is a fermented grape juice मतलब grape को crush किया जाता है और उसके बाद जो juice निकलता है उसको yeast देकर ferment किया जाता है और उसके बाद उसको filter करके bottle करके आपको बीचा जाता है यहाँ पर एक notice करने लाएक बात है कि red grapes अगर आप उसको squeeze करते है तो जो juice निकलता है वो white color का juice निकलता है इसलिए red grapes से white wine बन सकता है ज्यादा तर champagne red grapes से ही बनता है हलाकि वो जो wine का color है red color वो आपको मिलता है red grapes का जो skin होता है उस skin से अगर आप उस skin को अपना हाथ में मसलेंगे तो आप देखेंगे कि वो red color छोड़ रहा है और एक notice करने लाएक बात है कि red wine को mostly age किया जाता है as compared to white wine एक कहबत like a bottle of wine आप सुनकर हैरान हो जाएंगे कि 99% wine जो है वो aged होता ही नहीं है मतलब मैं बोलूँगा और्थी age नहीं है अगर मैं whiskey के साथ compare करूं तो आप देखेंगे whiskey 15 years old 10 years old या आपका 21 years old मिलता है अगर आप wine की तरफ switch करेंगे तो आप देखेंगे wine का जो usually जो मिलता है aged wine वो 5 years six years उससे ज्यादा मिलता ही नहीं है only one percent wine जो काफी age किया जाता है मतलब 40 years 45 years age किया जाता है वो only one percent है world में point number two में मैं बताऊंगा health benefit of wine जिहां एक ऐसा alcohol मतलब wine एक ऐसा alcohol है जिससे आपको थोड़ा बहुत health benefit मिलता है अगर compare करेंगे non drinker के साथ एक wine drinker का तो मैं बोलूँग कि जो stroke होने का chances है वो non drinker को ज्यादा होने का chances है हलाकि जो wine पीता है उसको थोड़ा कम होगा और यह specially red wine के उपर applicable होता है मतलब red wine में काफी मात्रा में antioxidant रहता है और जब जब आप wine पीते हैं तो antioxidant आपका blood pressure को control करके रखता है आपका skin tone को बरकरा रखता है fresh बनाता है तो wine में काफी health benefit है याद रखेगा moderate drinking के साथ होगा otherwise कभी नहीं wine सिर्फ आपको मदद करता है थोड़ा सा reduce करता है ना कि आपको cure बना देता है तो आगे से याद रखेगा moderate drinking बहुत ज़रूरी है point number 3 में how to order a wine जब भी हम लोग enjoy करने के लिए जाते हैं कहीं भी बर में या पब मे तो अकसर हम लोग गलत wine को चुनते हैं क्योंकि हम लोग को मालूम ने है कि मेरा जो पैलेट है वो कैसा wine को support कर सकता है या मुझे कैसा wine चाहिए Gibbs का नाम अकसर हम लोग जानते नहीं है और हम लोग के पास उतना information भी नहीं होता है तो हम लोग गलत order कर देते हैं तो इससे अच्छा है कि आप जब भी order करे तो waiter या expert को बला लीजिए और आप उसको अपना criteria को बोल दीजिए कि आपको चाहिए क्या और उसके according वो waiter या जो expert है वो आपको बता देगा कि आपको क्या लेना है क्या सही है और साथ साथ मैं आपको एक चीज़ देमस्टर करके बताना चाहूंगा कि यह देखिए मेरे पास एक red wine है जहां पर 150 ml पोर्क किया गया है और इतना surface खाली है यह क्यों है आप अभी समझ जाएंगे जैसे आपक इसे श्रूल करेंगे तो इसका जो उपर का जो ओयल सर्फेस है वाइन का यह कोटिंग कर लेगा अपना ग्लास में और रिलीज करेगा maximum एरूमा और maximum note तो आप ऐसे सुरूल करेंगे और जब नोज में लाएंगे तो आप प्रॉपर एरूमा को नोटिस कर पाएंगे साथ सा आपको देखना है ग्लास की तरफ अगर वाइन बहुत जल्दी से नीची की तरफ आता है मतलब तब आपको समझना चाहिए कि यह जो वाइन है इसका जो डेंसिटी है काफी लाइट है मतलब जो नीचे बहुत कुईक आएगा जो टीर्स नीची की तरफ आएगा कुईका उ की वाइन भार्いき किसम का है या एपक करणा है ँषके इसलिए इसको तो यह जो राइज नहीं है और अगर यह वाइन अपको लाइड दिखता है मतलब यह एज्टा究 है और ठिक उल्टा होता है वाइट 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 के साथ अगर वाइट बहुत क्लियर दिखता है तो वह ज्यादा एज नहीं है अगर थोरा सा यूलेश दिखता है तो वह एज है चार्ण नॉम्मर पॉइंट में हाउ टू होल्ड डग्लास वाइट ग्लास यहाँ पर एक ट् आप कौन सा वाइन और किस टेमपरेचर पर लिये है इसली रेड वाइन जो है यह रूम टेमपरेचर में सर्फ किया जाता है तो इसका जो सेल्सियस है वो एडाउंड 15-20 होता है और अगर यह वाइट वाइन हुआ तो यह 7-12 डिकरिसलसियस में रहेगा अगर दर्क टेमपरेचर में आपको कोई बाया कड़न चाहिए आगर आप देखते हैं कि आपका रेट वाइन डेट वाइन ज्यादा विएंधों च हो चिका है उत्हों चेथे मतलब राइड यहाइन समय पया हो है तो फिर दो प्रजुशूल है ऐसे पकड़ क्या पीर सकते हैं ऐसा पकड़ने से क्या होगा आपका बॉडी टेमपरचर जो है यह ग्लास में डाइबर्ट होगा और आपका ग्लास को थोरा सा वर्म कर देगा और आपको जो डिजर टेमपरचर चाहिए वह वहां पर ड्रॉप डाउन हो जाएगा तो इसलि आपका मेन कोर्ष के साथ ले सकते है यानि पी सकते हैं अगर आप उसकी राम जीन वाटका ऐसा खुझ भी बोलेंगे तो देखेंगे उसके साथ स्टार्टर जबड़न चाहता है बाट रेड वाइन या वाइट वाइन ऐसा एल्कोहल है जिसके साथ आप खाणा भी खासकते यानि मेन को उस खा सकते है तो इसलिए wine का जो character है उसके साथ आपका जो food character है उसको properly binding करना ज़रूरी है तो कहा जाता है कि richer heavier wine के साथ richer heavier food सबसे best combination होता है मतलब red wine के साथ red meat and white wine के साथ white meat example की तो अब मैं बताऊंगा कि white wine जो है वो उसमें ज़्यादा acidity रहता है और जब आप white wine के साथ white meat मतलब मानली जो chicken रेश्मी कबाब अपने order किया आप जैसे आप रेश्मी कबाब खाते हो तो उसमें जो milk का coating है और जो cream का coating है वो एक परक बना देता है आपका palette में और जैसे ही आप थोड़ा सा high acidity wine पीते हो जैसे की white wine तो क्या करेगा आपका palette को वो wash कर देता है और जैसे ही wash करता है तो आप next bite में आपको fantastic taste का आप एहसास कर सकते हो हर टाइम आपका जो palette है वो clear करता है वो wine जब जब आप खाने के साथ पीते हो तो इसी लिए इस process को apply करके food के साथ wine को combine किया जाता है तो आगे से याद रखेगा जब भी जो भी food आप order करते हो उसके साथ कौन सा wine based होगा यह आपको जानना चाहि तो आज का वीडियो काफी लंबा हो गया हाला कि wine हमेशे एक लंबा सब्जेक्ट होता है फिर मैंने कोशिश किया अपनी तरफ से जितना हो सके compact करने के लिए hopefully यह वीडियो को अच्छा लगा अगर सच में अच्छा लगता है तो please like share and subscribe करना मद भूलिएगा इस चानल को thank you tata bye bye drink responsibly